घरगर आयरवेट सीरीज में हमने पंच माबूत और वात पित्त कफ काउन से निर्माण के बारे में जान लिया था कि किस प्रकार से वात पित्त कफ कौन कौन से माबूतों से मिल के बने हुए हैं आज की वीडियो में हम जानेंगे वात, पित, कफ की प्रोपर्टी के बारे में, यानि कि इनके गुण क्या-क्या होते हैं, किस प्रगार के गुण धर्म दिखाते हैं, या इनकी प्रोपर्टी कैसी होती है, किस तरह से हम पैचानेंगे कि वात कैसा होता है, पित कैसा होता है, और कफ कैसा होता है आईए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं सादरपणाम विशाल एक बार पुना स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब जैसे आप कपड़े डाल लेते हैं हवा में धूप ना भी हो तो भी हवा तेज हो तो सूख जाते हैं आपकी बॉड़ी जो होती है सर्दियों के अंदर ड्राय पड़ जाती है क्योंकि स्किन जो ठंडी हवा से टकराती है तो फिर वो उसे सुखा देते हैं मौशर उसका सोख लेती है तो इसके अंदर रुक्षता का गुण होता है रुक्षता यानि की ड्राइनेस फिर आता है सीतल ठंडी वाईयू जो होती है यानि की वात जो होता है शीतल प्रकृति का होता है ऐसे तो मर्शिचरह कहते हैं कि गुण के प्रभाव में आने से यह गरम भी हो जाता ह हवा दोनों प्रकारगी होती है लेकिन वो ठंडग से जादा प्रकॉप करती है शरीर में वायू जो है आपके शरीर में जब ठंडग जादा होगी तो कॉप जादा बढ़ जाता है उसका उसकी प्रचंड़ता बढ़ जाती है लेकिन जब उसको उश्मा दे जाती है तो फिर इसको control हो जाती है घट जाती है तो इसी लिए इस बहाफ पर उनका ऐसा मानना है कि वायू प्रक्रती में शीतल होती है ठंडी होती है क्योंकि वो ठंडी चीजों से उपद्रव करती है फिर आता है लगू और शुक्ष्म लगू का रथात हुआ हलका वायू काफी हलकी होती है दो container लिजए एक में YU यानि की खाली छोड़ दीजे और दूसरे में कुछ भी डाल दीजे जो आपको हलके से हलका लगे रूई डाल दीजे तो भी जो YU वाला container है वही हलका होगा तो YU काफी जादा लगू होती है लगू का रथा हलका शुक्ष्म यानि बहुत ही छोटी इस खर होती है खर कर्थात खुरदुरी जिस तरह से dryness आपके skin में आ जाती है वह YU के कारण रुक्ष्चता के कारण तो आपके skin कैसे खुरदुरी हो जाती है ठेक इसी प्रकार से YU का गुण होता है खुरदुरापन तो यह YU की properties होती है फिर ऐसे ही यदि आप वात को control करना चा की जोंगा प्रयोग करना पड़ेगा यानि कि इसको counter attack करेंगे तो ही जाके वायो कंट्रोल होती है या कोई भी दोश होता है उसकी property के against जब हम जाते है तो उसे हम control कर सकते है आयरवेद इसे सिधान पर कारे करता है फिर हम बात करेंगे पित्त दोश की पित्त दोश जो होत होता है इसके गुणों की बात करेंगे प्रुपरडिस की बात करेंगे healthy तो महर्शिचरक ऐसा कहते हैं यह हल्का सुनिक्द और हल्का रुक्ष होता है यह वह्त हुth य Lindsay वह से विछ श्टेंस 2002 पाने प्रहिप्र नीचर में थंडी थी गीषणogenफ होता है और पित्त बैहन यह आमल होता है, यानि कि acidic, इसका जो nature होता है, वो acidic होता है, यह सर गुण का होता है, सर यानि कि सरकने वाला, आपके शरीर से बहने वाला, जैसे liquid बहता है न, ढलान पाके, ठीक इसी प्रिकार से यह हमारे शरीर से सरकने वाला, आगे की और बढ़ने वाले गुण का होता है, यह तीखा होता है, तीखा यानि किसी चीज को भेद के आगे बढ़ जाने वाला, किसी चीज को तोड़ फोड़ के आगे निकल जाने वाला, यह गंध युक्त होता है, गंध यानि कि इसके अंदर स्मेल काफी तेज होती है, तो यह सबी जो पित्त के इसके अंदर लक्षन ब बन लाय तो इसको हम स्थिर चीजों। से जैनी कि जो रुकने वाली चीजिए हैं उन चीज़ों से इसको बैलेंस करते हैं। फिर ऐसे यह अमल है, यानी कि एएक है, तो बेसिक चीजों में से जो आमल है, वह वह शारी चीजें20 entered, फिर इसको balance किया जाता है, यानि कि किसी भी दोष को balance करने के लिए उसके properties के against चले जाएंगे, तो आराम से balance हो जाते हैं, फिर तीसरा दोष जो आता है, वो होता है कफ दोष, कफ दोष जो होता है, दो महाभूतों से मिलके बना होता है, पृत्वी और जल महाभूत, और इसक इसके अंदर पदार्थ के अंदर कुछ न कुछ तो वजन होगा ही हवा इत्यादी से जादा होगा, तो इसलिए ये जो matter होता है, ये भारी होता है, कफ के जो गुण होते हैं, सबसे पहले गुण में आता है भारी पन, इसके जो दूसरा गुण होता है, वो शीतल थंदा, ये काफी शीतल potency का होता है, ऐसे ही ये snigd होता है, यानि चिकना, इसके अंदर चिकनाई होती है, पिछिल गुण होता है, इसके अंदर पिछिल कार्थ होता है, चिप-चिपा, कोई भी चिप-चिपी चीज, चीनी आपने देखी होगी जब इसको पिगला देते हैं, तो होती है, तो कुछ इस प्रकार की उसकी नेचर होती है, कफ की, फिर इसका एक और नेचर होता है, या म्रदू होता है, यानि म्रदू का थात्वा, सौफ्ट नेचर का होता है, काफी मुलायम नेचर का होता है, ऐसे ही कफ को फिर बैलेंस करने के लिए, यानि कफ की जब वृ और दोरी चीजों का सेवन करेंगे तो कफ घट जाएगा तो ऐसे ही हम प्रपोर्टीज के इसके विरुद्ध जाते हैं इसको भी हम शांत कर सकते हैं तो यह थी वीडियो वात-पित्त कफ के बारे में यानि कि वात-पित्त कफ क्या होती हैं यह कैसे उपद्रव करते हैं तो कि इनको किस प्रकार से शांत किया जाताया अब हाँ बड़ी असानी से पहचान सकते हैं वात कैसा होता पित्त कैसा होता है कफ और जँन जब हमारे शरीर में ऐसे जो लक्षण दिखेंगे भारी पन दिखेंगा, गुरुता दिखेंगी, ठंड़क पन दिखेंगा किसी बिमारी के अंदर तो हमें समझना चाहिए ये कहीं न कहीं कफ के लक्षण दिखाई दे रहे हैं कहीं न कहीं कोई गर्मी दिखेगी, किसी प्रगार की जलन दिखेगी, बर्निंग संसेशन दिखेगा, वहां समझना चाहिए कि गर्मी कुषनता जो पित का गुण है, तो यहां पर जरूर कहीं न कहीं पित कूपित हुआ है, ऐसे ही कहीं ड्राइनेस, दर्द इत्यादी, यह क इनका प्रभुत्य स्थान होता है यानि कि dominant place होता है ऐसे तो यह पुरी शरीर में विद्धमान रहते हैं लेकिन इनका प्रभुत्य स्थान यानि dominant place जो होता है वहां ये विशेश रूप से रहते हैं ऐसे ही काल के हिसाब से रहते हैं यानि कि हमारे बचपन में जवानी में ब dominant जादा रहती है उससे भी हमें आयरवेज तथा अपने स्वास्ते के बारे में और प्रकृति के साथ जुड़ कर रहने में काफी जादा सहायता मिलेगी तो आगे मिलते हैं अगली जानकारी के साथ आज के लिए इतना है सादर प्रणाम